स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube channel Nexus Education में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं what is agriculture, what is agronomy, who is the father of agronomy and agriculture and the popular branches of agriculture in India. तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि agriculture क्या है। तो ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले agriculture क्या है मैं आपको बताना चाहूँगा कि agriculture वर्ड के बारे में। Agriculture दो लैटिन वर्ड के वर्ड से मिलकर बना है, एग्री प्लस में कल्चर। Agriculture वर्ड जो है वो दो लैटिन वर्ड से मिलकर बना है, जो कि है एग्री और कल्चर, जिसमें कि एग्री का मतलब है सॉइल, मतलब मिट्टी, जिसे मृदा भी कहते हैं, और एक है कल्टीवेशन। कल्चर का मतलब होता है कल्टीवेशन। अब इसी से ही पता चल जा रहा है कि डेफिनेशन क्या हो सकती है agriculture की, कि सॉइल को उस मतलब इतना उसको ऐसी एक्टिविटी करना उसमें कि वो कल्टीवेशन के लायक हो जाए, कि हम उस पर खेती कर सकें और अपना अनाज उगा सकें। तो अब हम बात करेंगे agriculture के डेफिनेशन की। वैसे तो agriculture की कई सारी डेफिनेशन है, कई सारे साइंटिस्टों ने दी है, लेकिन agriculture की जो दो डेफिनेशन है, एक तो ओल्ड, एक है Modern agriculture की। तो जिसमें कि आर्ट एंड science कॉमन है, जिसमें कि ओल्ड में सिर्फ इतना ही था कि सॉइल को यूटिलाइज करके उसे ह्यूमन के लिए सुटेबल करना है कि उसमें वो अपना अनाज उगा सके। बट जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता जा रहा है, agriculture की फील्ड और वास्ट होती जा रही है और उसमें और भी सारे टॉपिक, कई सारे टॉपिक जुड़ते चले जा रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं agriculture के डेफिनेशन की। तो agriculture is an art and science both in which we study all the human activities related to use of soil. तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं agriculture क्या है, एक आर्ट एंड science. अब आप सोच रहे होंगे कि मैं इन दो वर्ड पे ही क्यों जोर दे रहा हूं, क्योंकि ये दो वर्ड कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछे जा चुके हैं कि agriculture क्या है, क्या है, ठीक है ना, क्या कल्चरल एक्टिविटी है, क्या मैकेनिकल एक्टिविटी है। तो नहीं, agriculture क्या है, एक आर्ट है, एक science है। तो क्या थी ये, है ओल्ड डेफिनेशन।
This one is the old definition, ये एक ओल्ड डेफिनेशन है, ठीक है ना। Agriculture is an art and science in which we study all the human activity related to use of soil. पहले कहाँ तक सीमित था? यूज ऑफ सॉइल तक। बट Modern Definition क्या है? Modern Definition में ये चीज़ें कॉमन है, बस इसमें ही और चीज़ें ऐड होती चली गई हैं। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे Modern Definition के बारे में। तो Modern Definition बताने से पहले क्या है, मैं एक बारी आपको ये रीड करके बता देना चाहता हूँ कि agriculture क्या है। Is an art, science and business. मैंने कहा था ना इसमें और चीज़ें ऐड होती चली जाएंगी। Art, science and business of raising crop and rearing of animal through exploring the natural resource with the coordination of socio-economic infrastructure to meet the basic necessity of life, that is food, feed, fiber and shelter. अब पुरानी डेफिनेशन में क्या था? To the use of soil, सिर्फ उतना ही लिमिटेड था, बट अब agriculture उतने तक सीमित नहीं है। अब agriculture में कई चीज़ें ऐड हो गई हैं। अब agriculture सिर्फ आर्ट साइंस नहीं है, एक बिजनेस बन चुका है। आर्ट, साइंस एंड बिजनेस। किसका बिजनेस? रेजिंग crop, ठीक है ना, फसलें उगाना, क्योंकि फसलें उगाता है इंसान, उस किसान उसे बेचता है, बेच के क्या आता है? पैसा आता है। तो क्या हुआ, एक तरीके से ये बिजनेस भी हो गया। साथ ही साथ इंसान जानवर पाल रहा है तो उनके जो एनिमल प्रोडक्ट ले रहा है वो, वो भी क्या है, वो बेचता है, जिससे क्या होती है, उसकी इनकम होती है। तो वो भी क्या है, एक बिजनेस बन चुका है। रियरिंग ऑफ एनिमल मतलब जानवरों को पालना। Through the exploring the natural resource, और जितने भी एक्सप्लोरिंग मतलब क्या, जितने भी जो नेचुरल रिसोर्स हैं उनका इस्तेमाल करके with the coordination of socio economic infrastructure, ठीक है ना, socio economic infrastructure की जो जितनी भी डिमांड है, मतलब जनता, जो आम जनता जो खेती नहीं कर रही है उनकी जितनी डिमांड है, उनकी भी लाइफ को क्या कर रही है, उनके भी क्या कर रहा है, to meet the basic necessity of life, उनके जीवन में जो बेसिक चीज़ों की ज़रूरत है, और वो बेसिक चीज़ें क्या है, food, feed, fibre and shelter. खाना, feed खिलाना, मतलब जानवरों को भी तो चाहिए कुछ, fibre कपड़ा और मकान, कहते हैं नहीं रोटी कपड़ा और मकान, ये सब चीज़ें क्या हो गई हैं, अब बिजनेस बन चुका है। क्या है, agriculture में ये सब चीज़ें अब ऐड हो चुकी हैं इसकी डेफिनेशन में भी। तो प्लीज़ ये डेफिनेशन आप नोट कर लीजिएगा, क्योंकि ये अब Modern Definition है और मोस्टली यही चीज़ अब पूछी जाती है, वो यही चीज़ बताई भी जाएगी। अब अब क्या हुआ, due to lack of management, जैसे जैसे क्या हुआ, मैनेजमेंट की कमी आने लगी। देखो लोगों ने खेती तो करी, पहले क्या थी, लोगों के पास बहुत सारी ज़मीन थी जिसमें वो खेती कर लेते थे और आसानी से उनके लिए भी हो जाता था और उनके सेल के लिए भी आराम से हो जाता था। बट क्या हुआ, जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ी, लोगों का land area, land holding area क्या हो गया, कम हो गया, जिसके कारण क्या हुआ, मैनेजमेंट की कमी आने लगी। अब मैनेजमेंट देखो, बड़ी खेती थी तो लोग इतना ध्यान नहीं देते थे, अब कम में ज़्यादा करना तो उसके लिए तो कहीं ना कहीं मैनेजमेंट की ज़रूरत पड़ेगी ना। कम चीज़ में ज़्यादा तुम्हें प्रॉफिट चाहिए, अब कम ज़मीन है आप पे और आपको खेती ज़्यादा करनी है तो ऑफकोर्स सी बात है कि आपको मैनेजमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। अब उसकी कमी के कारण क्या हुआ, सॉइल पे बीती सब आके, सॉइल की प्रोडक्टिविटी क्या होने लगी, कम होने लगी। अब कम ज़मीन पे ज़्यादा उगने लगा, ज़्यादा आपने फसल उगाई, खेती करी, खूब खेती करी, क्या हुआ, आपने उसे प्रॉपर क्या नहीं दिया, उसे एक न्यूट्रिएंट प्रोवाइड नहीं करवाए, तो क्या हुआ, उसमें किसकी चीज़ की कमी होगी, न्यूट्रिएंट्स की कमी होगी, जिसके कारण क्या होगा, उसकी प्रोडक्टिविटी कम हो जाएगी। Productivity of soil was started to diminished. अब इससे क्या हुआ, सॉइल की जितनी भी प्रोडक्टिविटी थी वो घटना चालू हो गई, क्योंकि लोग खेती करते चले गए, सॉइल को जो चाहिए था वो उन्हें दिया नहीं, बस उन्हें सॉइल से लेना लिया, खूब खूब सारे जितने भी न्यूट्रिएंट थे वो लिए, बट क्या हुआ, उसके बदले उन्होंने कुछ दिया नहीं, तो क्या हुआ, सॉइल की प्रोडक्टिविटी क्या हो गई, डिमिनिश्ड हो गई। अब क्या हुआ, एग्रीकल्चरिस्ट का इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल आता है। Agriculturist had to study the management of field. Agriculturist का सबसे बड़ा काम होता है to study the management of field, कि फील्ड को कैसे मैनेज करें, as well as principle and practice of crop production. Principle practice of crop production, ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ प्रैक्टिस तो वो करेगा ही क्रॉप प्रोडक्शन की, कि भाई उसे, अ, एग्रीकल्चरिस्ट का काम ही ये है, लेकिन उसका मैनेजमेंट फील्ड का कैसे करना ये एग्रीकल्चरिस्ट का मेन रोल है। अब क्या हुआ, मैनेजमेंट के कारण आने लगी बहुत ज़्यादा दिक्कत, क्योंकि मैनेजमेंट तो थी नहीं। तब एक वर्ड निकल के आया जिसका नाम था Agronomy. तो अब मैं आपको बताऊंगा कि Agronomy है क्या। कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं agriculture और Agronomy में, बट अब मैं बताऊंगा Agronomy है क्या। तो चलिए अब बात करते हैं Agronomy की। अब हम बात करेंगे Agronomy क्या है। तो Agronomy के बारे में बताने से पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि Agronomy वर्ड बना किससे है। Agronomy वर्ड जो है वो दो ग्रीक वर्ड को मिलाकर बना है, एग्रोनोमस। एग्रो मतलब फील्ड और नोमस मतलब टू मैनेज। अब इसके नाम में ही पता चल रहा है इसमें क्या करना है, फील्ड को मैनेज करना। Agronomy क्या है, फील्ड को मैनेज करना। इसके नाम में ही इसका मतलब छुपा हुआ है, ठीक है ना, फील्ड को मैनेज करना। अब क्या कंफ्यूजन होती है, agriculture Agronomy सेम है, डिफरेंस है, डिफरेंट है, तो कैसे डिफरेंट है? तो इसकी डेफिनेशन में इसका डिफरेंस भी बता रखा है कि Agronomy क्या है, is that branch of agricultural science, ठीक है ना। क्या है Agronomy, क्या है, ब्रांच है agriculture science की, ठीक है ना। Agriculture अपने आप में बहुत वास्ट है, ठीक है ना, उसकी एक ब्रांच है Agronomy, ठीक है ना। Agronomy is the branch of agriculture science जो कि डील करता है मैनेजमेंट ऑफ फील्ड, ठीक है ना। अभी क्या है, एक तो ब्रांच है agriculture science की, दूसरा क्या है मैनेजमेंट ऑफ फील्ड। इसमें हम क्या पढ़ते हैं, इसमें स्टडी करते हैं, डील करते हैं मैनेजमेंट ऑफ फील्ड से, ठीक है ना।
क्यों करते हैं? तो और ये मैनेजमेंट का मतलब क्या है? मैं इतनी देर से मैनेजमेंट वर्ड बोल रहा हूँ, उस मैनेजमेंट का मतलब क्या है? उस मैनेजमेंट का मतलब है कि crop को ऐसा environment प्रोवाइड करना जिसमें कि वो crop higher productivity they in terms of both. In terms of both मतलब हायर प्रोडक्टिविटी दे, किन किन मामलों में प्रोडक्टिविटी हायर दे, एक तो क्वालिटी और दूसरा है क्वांटिटी। एक तो उसकी क्वालिटी बहुत बढ़िया हो, दूसरी उसकी क्वांटिटी ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो ये क्या हो गई, मैनेजमेंट का मतलब समझ में आ गया ना मैं क्या कहना चाह रहा था, ताकि उसकी क्वालिटी और क्वांटिटी ज़्यादा हो, हायर हो, ऐसे फील्ड को मैनेज करना Agronomy में आता है, ठीक है। और ये क्या है, ब्रांच है एग्रीकल्चरल साइंस की। अब देखो agriculture क्या है, अपने आप में बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, उसकी एक ब्रांच है Agronomy, तो प्लीज आप कंफ्यूज मत होइएगा। तो अगर आपको मेरी दी गई नॉलेज पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thanks for watching.